कि यू पी टीजीटी पीजीटी हिंदी साहित्य के लिए है जा है के लिए आज हम अपने इसकंड में रड़नीत के बारे में चर्चा करेंगे हमारी जो रड़नीत होगी वह यह होगी कि हम आसानि से परिक्षा को कैसे पास कर सके परिक्षा को पास करने के लिए हमारे पास कुछ मात्पूर टेक्निक्स होंगी जिनको हम देखेंगे जिसमें सबसे पहली जो टेक्निक होंगी वह है कि हम सबसे पहले आयो के द्वारा या बोर्ड के द्वारा परिक्षा को पास करने के लिए कि जो पाठ्धेक्रम, निर्धारीत किया गया है वह हमारे पास होना चाहिए और वह उसके बारे में हमें संपोन जानकारी होनी चाहिए संपोन जानकारी यह कि वह हमें कंठस्त होना चाहिए क्योंकि किसी भी exam को आसानी से qualify करने के लिए और उसमें अपनी जो अपना स्थान सुनेश्चित करने के लिए किसी भी एक्जाम के लिए वह TGT-PGT का हो या किसी अन्द परिक्षा का उसका पाठ्यक्रम सब उसकी कुल्जी होती है किसी भी ताले को बिना उसकी कुल्जी से नहीं खोला जा सकता ठीक वैसे ही किसी भी परिक्षा को टैकल करने के लिए जो सबसे पहला हथियार होना चाहिए वह उसका पाठ्यक्रम होना चाहिए जो की आधिकारिक होना चाहिए अर्थात जिस विभाग की या जिस आयोग की परिक्षा हो ऐस आयोग द्वारा जो पठेकरम जारी किया जाता है वह हमारे पास होना चाहिए और वह उसलिए होना चाहिए क्योंकि जब हम पुस्तके पढ़ रहे होते हैं या जब हम practice sex solve कर रहे होते हैं और हमें यह नहीं पता होता है कि falls restriction जो जिस प्रस्व रहे हैं वह कहां से या किस खंड से आया हुआ है तो हम जब उस खंड को पढ़ते हैं उस प्रस्ण के आधार पर उस खंड को पढ़ने का प्रयास करते हैं तो उसकी गहराई और उसका जो परास है या उसका जो छेत्र है वह हमें मालुम नहीं हो पाता है और जब तक हमें प्रस्टनों की गहराई, हमें उसकी जानकारी और उसके प्रकिर्ट के बारे में जानकारी नहीं होगी तब तक हम परिक्षा हमारे लिए पास करना बहुत ही मुस्किल हो जाएगा तो कुछ बिंदू है जिन बिंदो के आधार पर आज की हमारी TGT PGT हिंदी बिसे के लिए जो उसको पास करने की एक रणनीत होगी जिसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे जिसमें जो सबसे पहला हत्यार होगा वह हमारा पाख्यक्रब होगा दूसरा जो होगा वह होगा पूर्व में हुई परिक्षा के परिक्षा के प्रश्न पत्र इसके पहले जो भी परिक्षाए उत्तरपदश TGT PGT की होई है उनके पुराने प्रश्न पत्र हमारे पास होना चाहिए जहां से भी जैसे भी गूगल करके या फिर किसी पुस्तग्मंडार से जहां से भी वह मिले हो हमारे पास होना चाहिए उसी के आधार पे हम आगे की रणनीत तै करेंगे तीसरा जो बिंदु है वहाँ है कि हमें हमारे पास पाठ्षक्रम है हमारे पास इसके पहले जो पज्जो परिक्षाए हुई है उसके बारे में जानगारी है कि किस प्रकार से प्रस्ण पूछे जाते है उन प्रस्टों के लिए, संपूर तयारी के लिए कुछ महत्यपूर पुस्तके वैसे जब हम किसी भी परिक्षा के तयारी में जाते हैं तो हमारे पास बहुत बिल्कुल भंडारप है आप गूगल करेंगे या यूट्यूब पे जाएंगे अपके तो आपको बहुत सारी विभिन सेक्षकों ने बहुत सारी पुस्तकों के नाम किमत्यूद चुकि हमारे पास समय का भाव है या फिर हमें एक ऐसी रणनी तो बनानी है ताकि हमारी जो सफलता है वह सफलता बहुत आसानी से कम समय में कम महिनत में और ही बहुत smart तरीके से हम उसको हासिल कर सकें सफलता को हासिल कर सकें और अपने पंद को प्राप्त करें उसके लिए पुस्तके जो हो बहुत ही मानक वाली हो रही जाहिए जिसमें तुर्टिया कम से कम हो या फिर बहुत अधिक मात्रा में पुस्तके नहों संख्या उनकी ऐसा नहों कि हम पुस्तकों का धेर लगाते चले जावा हम तो तक परिक्षा के निंदक हम उसे संपोर्ण उसे पढ़ना सके कुछ पुस्तके ऐसी मानक पुस्तके हैं जिनके बिना जो हिंदी साहित या हिंदी किसी भी परिक्षा की हिंदी जहां साहित से संबंधित रशनाते हैं वहां उनका कह सकते हैं वो स्रोत है वही से सब कुछ निकलता है वहां उसके बिना जो है हमारी तैयारी बिलकुल अधूरी होगी पुस्तके पढ़ने के बाद पुस्तकों को हम दो आधारों पढ़ेंगे वह दोनों आधार जो है वह पाठे क्रम और जो इसके पूर्व पे हुई जो परिक्षाए होगे पुस्तकों के बाद जो हमारा चोथा अस्तंब होगा वह होगा Practice Set Practice Set जिसमें आने बहुंद ऐसे प्रस्त जो पूछे भी जा चुके होगे या फिर ऐसे प्रस्त जो पूछे जाने के संब्स ними बहुत होड़ा है यह करते हैं कि वो अपनी पढ़ाई कर रहे हैं और पहले प्रेक्टिस इट सौलू कर लो और फिर मैं देखूं कि मुझे कितनी जानकारी कि उनकी संख्या क्या है इस पचड़े में इसलिए नहीं पढ़ना है क्योंकि बिना भी जानकारी के बिना ग्यान के जब भी हम प्रस्ट करते हैं कभी अगर तुक्के से उनकी संख्या ठीक हो गई तो आप अत्मिश्वास से लब्रेज हो जाएगे जो भी हानकारक है और अग किसी और अगर आपके सिर्फ दो या तीन चार या पांच प्रस्ट से ही हुए तो आप बहुत ही हिंता मोध से भर जाएगे जो भी आपके परिक्षा के लिए आगामी परिक्षा के लिए बहुत ही नुक्सान दे होगा तो इसलिए कभी भी प्रैक्टिस सेट को सबसे पहले ना खोले बहुत सारी विविन में लग रहा है लगभग मार्केट में हजारों की संख्या में प्रैक्टिस सेट उपलम्न है पहले भी थे आज भी है और वह हमें बहुत आराम से मिल जाएगे लेकिन हमें प्रैक्टिस सेट पे सबसे पहले नहीं जाना है प्रैक्टिस सेट नहीं तो कम से कम दो बार बहुत ही एक हमारा ओवर्व्यू एक सूच्प द्रिष्टी से एक यह संपुर्ण रूप से हमने उस पूरे पाठ्ठेक्रम को एक बार कम से कम पूरा कर लिया हो कम्प्लीट हो गया हो और हमें ऐसा लग रहा हो कि हम अब प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर सकते हैं प्रैक्टिस सेट के बाद यह यह चीज़ें आप स्वैम कर सकते हैं बिना किसी की सहायता से इसमें सहायता यह हो सकती है कि आप किसी भी सिक्षक के द्वारा बताएगी किसी भी पुस्तों को फालो कर सकते हैं कि तू इन सब चीजों को एक साथ या एक साथ करने में या लगातार करने में बहुत समस्याई आती है उन समस्याओं के लिए उन समस्थ्यावा को दूर करने के लिए आप कोचिंग का सहरा ले सकते यह किसी भी संस्था का जहां पे उससे सम्मंदित पढ़ाई होती है कोई भी संस्था जहां पे उसकी पढ़ाई होती है मूल हमारा यहां है संस्थान से आपके लिए होगा कि यह चीज़ें आपके लिए आसान हो जाएगी प्रैक्टिस करनाथ के लिए आसान हो जाएगा पुस्तके आनवारे हो जाएगी नोट्स आपके इसलिए अवैलेबल होंगे और बाकी सारी चीज़े जो है वो आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगी ये ये चार चीजे किसी भी परिक्षा को पास करने के लिए बहुत ही जरूरी होती है इसके साथ ही साथ हमें जो इसके अलावा जो बहुत महत्पूर जाने के लिए है या तो हमारे पास ग्यान के लिए है कि हम जिस परिक्षा की तयारी करने जा रहे है उसमें या हमें वह उसका बेस है बिना इस आधार के हम उसको क्रैक नहीं कर सकते इसके साथ जो है हमारी रणड़नीत में जो एक बहुत अहम चीज सामिल है वह यह होनी चाहिए कि जो परिच्छा का परिच्छा का पैटर्न क्या है अर्थार किस प्रकार के प्रस्ण पूछे जा रहे हैं परिच्छा वस्त्रिस्ट है या आत्मिनिस्ट है किस संख्या में कितनी संख्या में प्रस्ण आते हैं और परिच्छा जब हम दे रहे हैं उसके पहले साल में या उसके पहले जो भी जो भी एक्जाम में हैं उस एक्जाम में किस खंड से सरबाधी प्रश्ण पूछे के हैं कौन सा खंड ऐसा है जहां से बहुत या यू कहें नगर्ड प्रश्णाते हैं कोई खंड पठेग्रम का ऐसा होगा जिस खंड से बहुतायत म अगर हमें हिंदी विशय की बात करें तो हम देखते हैं जो साहित की वाला भाग है हिंदी साहित का हिंदी भास विशय का जो साहित खंड है उस खंड से लगभग प्रस्न पूछे जाते हैं तो परिक्षा का जो पैटर्न है या जो प्रस्न पूछे गए है उसमें अभी तक हिंदी विशय में जो साहित खंड है उस साहित खंड से लगभग 60-30 प्रस्ण पूछे जाते हैं इसलिए परिप्षा का पैटर्न हमें बहुत ही बारीगी से देखना होगा तो इस प्रकार जो हमारी परिप्षा के रणी नीट होगी वह इन पांच बिन्दो के आधार पर होगी जो सबसे सबसे पहला जो बिन्दु था वा पाठ्यकरम का था TGT और PGT हिंदी भासा के लिए या हिंदी साहित के लिए या हिंदी बिशय के लिए सम्पूल पाठ्यकरम की चर्चा पहले के दो क्लासेज में बहुत ही बिस्तार से सब्भूल पाठ्यक्रम की चर्चा गी गई है एक एक खंड को एक एक उपखंड को बहुत ही बारिकी से और बहुत ही विस्तार से समझाया गया है आप उसको पहले के वीडियोस में आप देख सकते हैं इसलिए हम आज यहां पर सम्मूर्ण पाठ्यक्रम में पाठ्यक्रम की चर्चा नहीं करेंगे बस एक अंतर यहां है कि TGT और PGT के पाठ्यक्रम में हिंदी के पाठिकरम में बहुत मामूली अंतर है बहुत जादा अंतर नहीं है कुछ खंडों में तथ्यों को बढ़ाया गया है कुछ खंडों में तथ्यों को कम किया गया है संकलकुना को बढ़ावा दिया गया है सिर्फ यही एक अंतर है बहुत बाकी बहुत ज़्यादा या फिर्यूग है कि दोनों में लगभक 20 से 30 प्रतिसत का ही अंतर है इससे ज़्यादा का अंतर हमें नहीं मिलता है तो पाठिकरम की चर्चा में एक बार ऐस सामानु रूप से आपको पाठिकरम के बारे में बता देता हूँ कि जो पाठिकरम है उसमें जैसे हिंदी साहित का इतिहास पाठिकरम में एक महतुपूर टापिक है हिंदी साहित का इतिहास और हमें पाठिकरम बिल्कुल कंठस्थ होना चाहिए पुस्तक को पढ़ते समय हमारे लिए जो सबसे बिसेश बात है यही होनी चाहिए कि हमें संबोल्ड पाठिकरम कंठस्थ होना चाहिए जिस भी प्रस्ण को देखें, जिस भी तथी को देखें, जिस भी पंक्ति को हम पढ़ रहे हो, यहां में पता होना चाहिए, यह हमारे पाठकरम का हिस्सा है, अनर्गल मेहनत या फिर छेत्र से बाहर की मेहनत करने से कोई फाइड़ा नहीं है, स्मार्ट स्टडी का समय है, और स्मार्ट परिक्षाएं हो रही है, जो प्रस्ण पूछे जा रहे हैं, वो आपको अपना समय बेर्थ रही करना है, कंपटीशन बहुत ही बड़े अस्तर पर बहुत ही कठिन अस्तर पर हो रहा है, और जिस प्रकार से परिक्षार्दी या जिस प्रकार से संख्या बढ़ती जा रही है उससाब से उस प्रकार से कंपनिशन दिन बढ़ता जा रहा है इसलिए अब आपको मेहनत के साथ साथ बहुत ही स्मार्ट तरीके से कारे करना होगा और तैयारी करनी करनी होगी जब हिंदी साहित का इतिहास एक खंड है जो कि टीटी पीजीटी दोलों दोलों परभ्के करम में ह् जुख है लेintérieur तर पुराने प्रस्ट पत्रों को देखेंगे तो पराने प्रस्पत्रों में हमें यह प्रकृती पता damnches एक कि हां इतिहास गरम्थों के नाम पूछे गया है इतिहास गरम्थों के नाम पूछे गया है प्रकाशन वर्स पूछा गया है ग्रम्थों के नाम वह रचनाकार या उण ग्रम्थों से ग्रम्थों में जो वर्णा नहीं या जो ग्रम्थों की विशेस्ताएं हैं वो पूछी गई है अब ऐसा नहों हो इस करब में हम हिंदी साहित के इतिहास लेखन के सम्मूल परंपरा को कंठस्त करते चले जा रहे हैं और नाम और साहित यार्द करते जा रहे हैं हम यह देखते जा रहे हैं कि मिस्र बंधों ने मिस्र बंधो विरोगत नाम से कि इतिहास लिखा हिंदी साहित का इतिहास लिखा मिस्र बंदों ने मिस्र बंदों भी लोगत के नाम से किन्तो हमें यहां नहीं पता है कि उस इतिहास में क्या है हमें यहां भी जानकारी होनी चाहिए कि मिस्र बंदों ने जो अपना इतिहास लिखा हिंदी साहित का वो इतिहास दो खंडों में प्रकासित हुआ किस-किस वर से प्रकासित हुआ यह भी परिक्षा के परास में है और इससे भी प्रस्ट बंते हैं तो पाठ्ठे करम हमें जब ध्यान में रहेगा और उसके साथ-साथ में पुरानी हुई परिक्षाओं के प्रस्ट पत्र हमारे सामने रहेंगे तो हमें यहां पढ़ने में आसानी होगी कि हिंदी साहित की इतिहास लेखन से या हिंदी साहित की इतिहास से जो भी प्रस्ट पूछे गए है वे किस प्रकार के पूछे गए है क्या सिर्फ ग्रंथों का नाम पढ़ने से हमें जानकारी बिल जाएगी सिर्फ ग्रंथों को रट लेने से काम चल जाएगा या फिर सिर्फ रचनाकारों का नाम जान लेना ही हमारे ले परियाप के होगा या फिर उनका प्रकासन वर्स हमारे ले जान लेना परियाप होगा या फिर उनका ग्रंथों की प्रविडत क्या है बैज्ञानी काधार पर लिखेगे जो जिन रचनाओं का या कमियों या रचनाकारों का उल्ले किया गया वह वर्ड करमा अनुसार है या फिर ऐसे ही फैले है इसलिए हमें पाठेक्रम और पाठेक्रम जब भी रखेंगे तो पाठेक्रम अकेला नहीं होगा पाठेक्रम के प्रश्णपत्र भी होना चाहिए बिना प्रश्णपत्र के पाठेक्रम अधूरा है परिक्षा की दिरिष्ट से आपके ज्यान की दिरिष्ट से और आपकी सफहलता सुलेश्चित होने की दिरिष्ट से बिना प्रश्णपत्र के पाठेक्रम अधूरा है या बिल्कुल अप अपने मन में बिठा लीजिए सिर्फ अपाठेक्रम देखेंगे तो हमें कोई कोई फायदा नहीं होगा सिर्फ प्रस्णपत्र देखेंगे तो हमें कोई फायदा नहीं होगा हम सिर्फ पढ़ते जाएंगे ठीक उसी तरह से जैसे कोलू का वैल होता है उसे एक बार लगा दिय है या नहीं और उस जानकारी के लिए हमें पाठ्zh करा मोर्र परस्थ पत्र को सब्सक्रों को ही तो पाठ्यक्रम ध्यान होगा एक सामान वरग्याण करते हैं तो पाठिक्रम लगभग पाच वरगों में विभाजित है पहला वरग है साहित्य जिसे आप सुद्ध साहित्य कह सकते हैं जिसमें सुद्ध साहित्य है अर्थार साहित्य हैं साहित्य कार है उनकी रचनाये है उसके साथ साथ साहित्य दो खंडों में बटा हुआ है गद्धखंड और काब खंड एक काब खंड है दूसरा गद्धखंड है उसके बाद साहित के बाद जो दूसरा भाग है वह भासा का भाग है भासा बिज्ञान का खंड है भासा मिज्ञान का जो खंड है जिसमें बोलिया है बोलियों के साथ साथ में हिंदी की सम्द सम्दा है कि जो जिस रूप में सम्दिया जो रूप हमें आज मिला हुआ है जो हमें मिला हुआ है वह किस प्रकार से है और वह क्या है धुरिया है इसी में लिपी है जिस लिपी में हम लिख रहे हैं वह उसका विकास क्रम क्या है वह कैसे हमारे तक होची और भासा को आज के आज जिस रूप में हम देखते हैं वह जो विकास हुआ अपभर्ण सवहट या प्राकृत से या लिपी का जो विकास हुआ तुटियों का सुधार की सुरूप में हुआ तो जो दूसरा खंड है वह भासा बिज्ञान का है भासा बिज्ञान के बाद एक महत्वूर खंड है तीसरा वहा है काबिशास्त्र का काबिशास्त्र का जो या खंड बिलकुल अलग है अब भासा बिज्ञान साहित का खंड भासा बिज्ञान का खंड और काबिशास्त्र जिसमें काबिशास्त्र के अंतरगत हम सामानले रूप में, जो भार हिंदी ब्याकरण की रूप में पढ़ते हैं रस्थन अलंकार, वहखंड हम कावि सास्त्र के अंदर गत पढ़ेंगे क्योंकि मूल रूप से वहखंड कावि सास्त्र का है अर्थार कावि सास्त्र के यह, जो कुछ नीम मनाएगे जो वैकरणों वैकरणचार्यों जो नियम मनाये किसी विशाहित के लिए लिखने के लिए काभी के लिए गंद के लिए वह सब काविसास के अंतर्गत है तो तीसरा खंडू जो महत्रपूर खंड है पाथिक्रम का वह काविसास्त्र का है काविसास्त्र के पश्चाथ कि सामान व्याकरण का एक खंड है इन चार खंडों के पश्चाथ जो पाचमा खंड है वहां है संस्कृत साहित का संस्कृत साहित जो अगला खंड है वह संस्कृत साहित का है संस्कृत साहित के साथ साथ जो एक और खंड उपखंड जुड़ा हुआ है वह व्याकरण का है अर्थात संस्कृत का जो व्याकरण है उसके बारे में चर्चा करनी है अब यहां हम देखेंगे एक व्याकरण यहां है दूसरा व्याकरण यहां है और कुछ हद तक एक व्याकरण का उलेख यहां पर भी आपको मिलेगा तो ऐसा नहीं है, ये देख के नहीं घबराना है कि हमें ये एक व्याकरण हिंदी का अलग पढ़ना है, काविशास्त्र का अलग पढ़ना है, संस्कृत साहित के साथ अलग पढ़ना है जब हम देखेंगे तो जिस एक सामान निभासा में व्याकरण के अंतर का जो चीजे हम पढ़ते थे उसी का वरेगी करण पाठे करण में अलग-अलग रूप से कर दिया गया है कुछ को संस्कृत साहित के अंतर के अंतर के अंतर रख दिया गया है जिसमें संदी, समास, उपसर्ग, प्रत्य, ये सारी चीजे है कुछ को इस व्याकरण के अंतर रख दिया गया है जिसमें वरतरी की सुद्धियां है, असुद्धियां है, परियावाची है लिंग है, वचन है, वो सारी चीजे है और कुछ चीजें जो हमें काभिशास्त्र के अंतरगत पहड़ी है जिसमें रस, भेद, छंद, अलंकार, काभिएतु या वो सारी चीजें हैं जो काभिशास्त्र से संबंदित है पाठ्यकरम की संबूर चर्चा, पाठ्यकरम किस रूप में है, क्या-क्या है, एक्जैक्ट जो आयोग ने जारी किया है, पाठ्यकरम हमने पहले के दो वीडियों में TGT के लिए अलग और PGT के लिए अलग हमने YouTube पे संस्था की, संस्था क्या जो चैनल है उस पे आप इसलिए हम यहाँ पाठ्यकरम पे हम बहुत जादा चर्चा ना करते हुए परिप्षा की रणनीत पे चर्चा करेंगे, तो हमारे लिए जादा बेहतर होगा, तो पाठ्यकरम की पस्चार, जो दूसरा महत्यपूर्ण खंड है, वहाँ है, जुसको मैंने पाठ्यकरम के साथ साथ ही मैं लेकर चल रहा हूँ, वह पाठ्यकरम के साथ साथ है, तो हम उसमें कुछ दो-चार उधारन के साथ हम देखेंगे, वहाँ है, पुराने प्रस्ण पत्र, पुराने प्रस्ण पत्र, पुराने प्रस्ण पत्र, इसलिए अनिवारे है, सिर्फ और सरफ इसलिए अनि देखेंगे पुराने प्रस्ण पत्रों की बिना जानकारी के पुराने प्रस्ण पत्रों को नहीं देखेंगे तो हमें यहाँ पूरा थोला सा भी यह आइडिया नहीं लगेगा कि प्रस्ण कहां से पूछे जा रहे हैं या प्रकिट क्या है या उनकी गहनाई क्या है हम सिर्फ सतही रूप से उपर उपर पढ़कर हम लोग निकल जाएंगे और हमें बिल्कुल जामकारी नहीं होगी इसलिए पुराने प्रस्ट पत्रों को देखना बहुत ही जादा जरूरी है और आगामी जो कच्छाएं चल रही है पुराने प्रस्ट पत्रों पर और उन प्रस्ट पत्रों के प्रकृत पर हम चर्चा करेंगे ताकि यहां हमारी समझ विक्सित हो सके और हम आपने पाठ्यक्रम को बहुत ही अच्छी तरीके से पढ़ सके तो पुराने प्रस्ट पत्रों में बिना पुराने प्रस्ट पत्रों के हमारे लिए परिप्षा को समझना बहुत ही कठीर हो जाएगा इसके पस्चाब जो सबसे महत्रपूर चीज थी वहाँ थी पुस्तके पुस्तकों में हमें सभी पुस्तकें नहीं पढ़नी है पढ़नी हमें पुस्तकों को अपने में साहीद करती हो सबसे पहली बात कोई भी पुस्तक खराम नहीं होती है परोंतों हमें उन पुस्तकों को चुनना है जो हमारे समोल पाथे करम को अपने में समाहित करती हो कम समय में जिसमें हम जादा जानकारी खठा कर सकें जैसे जो प्रश्ण पत्रों की जो प्रकृति है याफिर जो परिक्षा की प्रकृति है वह वस्तुनिस्थ है वस्तुनिस्ट प्रकार के प्रस्ट पूछे जाते हैं इनकी पवस्तुरिष्ट प्रकार के जो है इनकी एक सीमा होती है वह सीमा यह है कि संकल्पनात्मक या कॉंसेट जो है संकल्पनात्मक रूम से जिसे हम सामा निभासा में या फिर अग्रेजिवे थेरी कहते है या फिर जो एक उस तरह के प्रस्ण नहीं पूछे जाते हैं बहुत ही कह सकते हैं यदा कदा या कुछ स्टेटमेंट आ जाते हो कुछ किसी भी विद्वान ने कोई बात कही हो वह बात भले आ जाती हो परण्द उस पे बहुत ही विस्तार के साथ कोई प्रस्ण नहीं पूछा जाता है वस्तुरिष्ट प्रकार के प्रस्णों की कुछ सीमाएं होती हैं वे यही है कि उसमें सिर्फ वो संकल पनात्मग रूप रिके जो प्रस्ण हैं वो नहीं बगभाते हैं को कि प्रस्ण बंदे कैसे वस्तुरिष्ट में अधिकांश्च जो प्रस्ण होते हैं जो टीजी事 औपीजी exist it या परिघ्षा पैटर्न है उसमें corresponding प्रश्न पूछे जाते हुआ ज्यादा तर तथ्यात्मक रूप के प्रश्न पूछे जाते हैं अर्था तथ्य बहुत ही अधिक मात्रा में पूछे जाते हैं तथ्यात्मक रूप से या हिंदी विशेंग में जितने भी प्रस्ण आते हैं अधिकतर प्रस्ण वह तथ्यात्मक होते हैं व्याकरण को छोड़ दे तो व्याकरण तो अपने आप में तथ्यात्मक है ही तथ्यात्मक प्रकार के प्रस्ण पूछने की ही सम्हावना व्याकरण में हो सकती है और जो साहित के अव्खन ने हैं, उस साहित जो सबसे बड़ा भाग है, उस भाग में जो अधिकतर प्रष्ण होते हैं कैसे हैं, सो प्रतिसत साहित के प्रष्ण हैं वो तप्थ्यात्मग रूप से आते हैं. इसलिए जो हमें परिक्षा की प्रिक्रती है उस हिसाब से ऐसी पुस्तकों का हमें चुलाओ करना होगा ताकि हम कम समय में जादा से जादा तथ्य को इकठा कर सकें ऐसा ना हो कि हम सिर्फ आदिकाल को पढ़ते रह जाएं और परिक्षा की तिति नजदीग आ जाएं और हमारे पास तथ्य के रूप में कुछ ना हो हमें सिर्फ आदिकाल के प्रिक्रति के बारे में या प्रिक्रतियों के बारे में ही जनकरीव हो या फिर हम सिर्फ यही देख सब्सक्ता हूं और मैं काफी मेहनत और काफी दिनों की मेहनत के बात जो है उन पुस्तकों का चुनाओं किया गया है जो कुछ 6 साथ पुस्तके हैं जिनको आप देखेंगे और ही वह बहुत ही मलब परियारत है उससे बाहर आने की कुछ कुछ भी समभाना हो ही नहीं सकती क्योंकि वह अपने आप में सबसे मानक पुस्तक Hen जो कमपटीशन के रूप में भी बहुत जादा मानक में हैं और कुछ पुस्तक है जो آक मैंक परिक्षाओं के नहीं भी बहुत ज्यादा मात Credit हैं जहां से प्रश्ण बहुत ही बात्रा में पूछे जाते हैं तो उन पुस्तकों में कुछ पुस्तकों के अगर हम चर्चा करेंगे तो एक बड़ी पुस्तक है जिसका नाम है हिंदी साहित का इतिहास हिंदी साहित का इतिहास इसका संपादन किया है डाक्टर नगेंदर ने इसका संपादन किया है हिंदी साहित की इतिहास के नाम से अचार नाम चर्चा की पुस्तक है लेकिन अगर हम डाक्टर नगेंदर की पुस्तक पढ़ने के लिए कह रहे हैं तो इसके पीछे कारण यहाँ है कि डाक्टर नगेंदर की पुस्तक जब आप पढ़ते हैं तो हमें वो पीछे की जो और मानक पुस्तके हैं वह चाहे हजारी प्रसाद वेदी ने जो की पुस्तके आधिकाल या साहित पे लिखी आचार सुकल ने जो लिखी या फिर उनके पहले के जो भी साहित कार हुए या इतिहास कार हुए जिनों ने जो पुस्तके लिखी उनका एक सार रूप कह सकते हैं या फिर उन सब का जो जो खंड सबसे महत्पूर था या जिसे सर्भमान ने था या जिसे सारभव रूप से मान्यता मिली हुई थी उन खंडों को डाक्टर नगेंदर ने अपनी पुस्तक में रखा है इसलिए हिन्दी साहित के इतिहास के रूप में अगर आपको पुस्तक पढ़ना है अभी आपके पास समय है चुकि परिक्षा कितिती नहीं घोसित हुई है इसलिए आप इस पुस्तक को अपने परिक्षा की तयारी में सामिल कर सकते हैं और यहां बहुत ही निरलायक सा вызवित होगे हिन्द इसमें तत्य भी आपको मिलेंगे और बहुत ही थोड़ी पुस्तक है बहुत मोटी भी नहीं है थोड़ी ठिक थाक है बहुत ही अच्छी पुस्तक है और आपको सम्मूल हिन्दी साहित्य साहित्य का जो भाग है वाइस में आपको मिल जाएगा और तथ्यों के साथ मिल जाएगा संकल्पनाओं के साथ मिल जाएगा और मानक रूप से मिल जाएगा मानक रूप से कहने का आसे सिर्फ इतना है कि अगर आदिकाल पे हजारी प्रसाद दिवेदी जी ने बहुत ही बहतर काम किया है या उनकी पुस्तिके मानक है तो आदिकाल का जो खंड है वह हजारी परसाद दिवेदी जी से ही प्रभावित है या फिर उनको ही फालू किया गया है अगर भक्तिकाल पे आचारसुकल का का किया गया काम या रिसर्च या सोध बहुत ही महत्पूल है तो इसके भक्तिकाल का जो खंड है उसमें आचारश सुकल की बातों को बेहद बारीकी से हो बहुत ही विसलेशण के साथ रखा गया है इसलिए यहाँ पुस्तक बहुत ही मानक है यहाँ बड़ा मानक है बहुत ही कारगर उपाय हो सकती है आपकी तैयारी में जो दूसरी पुस्तक है अगर आप इसको नहीं पढ़ना चाहते हैं मैं उन लोगों के लिए बात कर रहा हूँ जिनको लगता हो इसकी किताब की मुटाई देखके या फिर थोड़ा अलसी है या फिर जिनके पास समय नहीं या फिर कहीं और पे कुछ उनके पास समय आभाओ है तो वह दूसरी पुस्तक के रूप में तो मैं हिंदी साहित का सरल इतिहाद जो विशुनात त्रिपाठी जी ने लिखी हुई है मैं उसकी बात कर रहा था और य इसे बिद्ध्यार्थियों के लिखा है जो जिनके पास समय नहीं है या फिर थोड़े आलसी है बागी विशुनात त्रिपाठी जी मिर्जापुर से नहीं थे यद्यपो त्रिपाठी थे इसके साथ में एक चीज जो महत्रपूरिया है कि अगर आपके पास यह इसको करने पर हिंदी साहित के इतिहास की एक सुक्ष जानकारी या एक प्रारूप की या कह सकते हैं या एक ओवर्व्यू बन जाएगा ओवर्व्यू स्खंड में कि जैसे अगर आपके पास यह जानकारी इसीज का भाव है या फिर मैं कहना चाहूंगा अगर जिन लोगों ने हि बहुत ही कम जानकारी है या बहुत ही सतही जानकारी है या फिर जिनको इतिहास का वरगी करण क्योंकि यहां जो कुस्तक है वह थोड़ी कहानी के रूप में है, इसमें बहुत जादा ऐसा खंडो का वरगी करन नहीं है, बहुत जादा तथ्य नहीं दिये गए है, बहुत जादा है, सिर्फ आपको हिंदी साहित के सरल इतिहास से आपको हिंदी साहित के बारे में एक जानक जनकारी हिंदी साहित के इतिहास के बारे में है तो आप डाक्टर रगेंदर की पुस्तक को पढ़ें इस पुस्तक को छोड़ दे और अगर आपके पास बिल्कुल आप जीरो से सुरू कर रहे हैं तो इसके लिए आपको यह पुस्तक आपके लिए बहुत ही सहायक सावित हो सक वह है हिंदी साहित का हिंदी साहित का आधिकाल तीसरी पुस्तक हिंदी साहित का आधिकाल जिसकी रचना हजारी पुसाद दुवेदी जी ने की है इस खंड से हमें आधिकाल का जो भाग है आधिकाल के बारे में संपूर्ण जानकारी हमें मिलती है अगर आधिकाल के का खंड आपके लिए बहुत ही कठिन या दुरू है तो आप इस पुस्तक का उपयोग कर सकते हैं अपने आप में यहां मानक पुस्तक हैं और आधिकाल से सम्मदित लगभग आउधारना हैं वह दुवेदी जी के पुस्तक से ही मानक के रूप में ली जाती है और उसी का रिफ्रेंस हर जगे मिलता है या तो साहित से सम्मदित कुछ पुस्तके थी तीन पुस्तके जिग्गा में ने जिक्र किया और जो समय है आपके पास अभी परिक्षा कीति तरही घोसित हुई है अगर आपके पास समय है तो इन पुस्तकों को जरूर पढ़ें इन पुस्टकों को पढ़ने से एक बात बिल्कुल निस्चित है कि परिफ्षा की तित के पहले ही की तया कुस्य दित पहले की तैयारी में जो लगे होते हैं या फिर अचानक से परिफ्षा की तित ghos plaint होते ही जिस अफरात अफ्री में लोग जग जाते हैं अगर आपने इस पहले से इन पुस्तकों को पढ़ रखा है तो यह मान के चलिए कि आप उनसे बेहतर इस्थिती में है और आप उनसे 20-25 प्रस्ट के मार्जिन में होंगे वह कितनी भी में रख कर लें आप से वह 20-25 प्रस्ट कम ही रहेंगे यह बिल्कुल सुरिश्चित है तो साहित के खंड के बाद एक पुस्तक जिसका नाम है भारतिय कार्विशास्त्र भारतिय कार्विशास्त्र भारतिय कार्विशास्त्र को पढ़ने के लिए आपके पास दो आप्सन है एक option है UGC NET की कोई भी पुस्तक जिसमें अंत में सामान दे रूप से करब कुछ पुस्तके माना पुस्तके हैं जा है रिहन्त की हो या प्रत्युक्ता साहित की हो उसको देखते हैं तो अंत में 20 से 30 पन्डों में काभिसास्तर से संबंदे उसका एक खंड है जो बहुत ही महत्पूल है उससे आपको काभिसास की एक अच्छी समझ बनेगी और काभिसास से जो प्रस्ण पूछे जाते हैं वह उन सारे प्रस्णों को कवर करता है अगर आपके पास UGC NET हिंदी साहित की हिंदी बिसे से संबंदित पुस्तके है तो आप वहाँ से भारते काभिसास के पूरस्ण को पढ़ सकते हैं अगर आपके पास यह पुस्तक नहीं है या पिर इसका जोकिम नहीं उठाना चाहते हैं आप चुकी नेट की दो पुस्तके आती हैं दो खंडों में खंड एक के साथ खंड दो आती है अगर आप दो पुस्तके नहीं लेना जाते तो डिसा सिर्वास्तों की पुस्तक आती है भारते काभिसास्त्र जो परिच्छा की दिष्ट से बहुत ही उपियोगी है भारते काभिसास्त्र के खंड को देखने के लिए चौथी पुस्तक के पश्चाप, यह तीन पुस्तके हमें जो खंड बताए गए थे, आपको याद होंगे, साहित का खंड था, भासा का खंड था, काविशास्त्र का खंड था, और व्याकरण के खंड दो तीन अलग-अलग भागों में थे, कुछ संस्कृत में थे, कुछ हिं पाचवी पुस्तक है, जिसका नाम है हिंदी व्याकरण योग रचना, हिंदी व्याकरण योग रचना, जिसके रचाइता है वाशुदेव, नंदन प्रशाद, या पुस्तक हिंदी व्याकरण के लिए बिल्कुल मानक पुस्तक है, इस पुस्तक के अलावा आपको कोई दूसरी पुस्तक बहुत जादा जरूरत नहीं है पढ़ लेगी, यद्देप हिंदी भासा और व्याकरण से सम्बंदे ते एक पुस्तक और आत इनकी सभी पुस्तके बहुत ही मानक है, उसमें डाक्टर हर्दयो बाहरी की पुस्तक है, व्याकरण से सम्बंदी हिंदी भासा से सम्बंदी, जिसका नाम ही हिंदी भासा है, पुस्तक का माम ही हिंदी भासा है, हिंदी भासा नाम की पुस्तक है डाक्टर हर्दयो बाहरी की वहाँ बहुत ही मानक पुस्तक हो सकती है व्याकरण के खंड के लिए और वहाँ आपके संस्कृत व्याकरण को और संस्कृत व्याकरण के साथ साथ आपके हिंदी व्याकरण और जो व्याकरण का एक तीसरा खंड था वहाँ उसी में समाही थे और उसी में आपको मिल जाएग एक बाद इन पांचों कुस्तप के अलावा एक बाद जो परिच्छा के पैटर्न को या परिच्छा की प्रकृतको या प्रस्णों की प्रकृतको देखने पे पता चलता है, वहिया है कि साहित का जो भाग है, जो की सबसे बड़ा भाग है, और सबसे ज़्यादा खंड पूछे जाते हैं, सबसे ज़्यादा प्रश्ण पूछे जाते हैं, उस साहित के भाग में जो सर्माधिक प्रश्ण पूछे जाते हैं, वह आधुनिक खंड से पूछे जाते हैं, अर्थाब आधुनिक साहित से सर्वाधिक प्रश्ण पूछे जाते हैं। किसी भी परिक्षा के लिए वो सिक्षक हो या फिर विद्यार्थी हो सब के लिए व्याकरण से संबंदी जो प्रस्ण है उनकी एक सीमाएं हैं और उस सीमा के बाहर नहीं जा सकते हैं। इसलिए जो हमारी स्मार्ट स्टुडी का एक भाव होना चाहिए जिसमें हम आसानी से प्रश्ण प्रश्ण को और परिक्षा को आराम से सॉल्व कर सकें। हम एरिट में आ सकें और हमारा सेलेक्शन हो जाए या हमारे लिए हमारा जो टार्गेट है वह टार्गेट का होना चाहिए हमें परिक्षा को किसी भी तरीके से पास करना है। और वह टरीका एक स्मार्ट तरीका होना चाहिए और परिक्षा के रूप में होना चाहिए ना कि किसी और रूप में होना चाहिए। बड़ी बातों के बजाए आप यथार्द को देखते हुए इसलिए जो आधुरिक साहिट्य है इससे संब्धेत एक पुस्तक है जिसका नाम है आधुरिक हिंदी साहिट्य का इतिहास। आधुरिक हिंदी साहिट्य का इतिहास जिसके लेखक है डाक्टर बच्चम सिंग। आधुरिक हिंदी साहिट्य का इतिहास डाक्टर बच्चम सिंगे द्वारा लिखेंगी पुस्तक है और आधुरिक साहिट्य के लिए या इससे बेहतर और आपके सामने और कोई पुस्तक नहीं हो सकती है और यहाँ आपको पढ़ना बिलकुल आवस्यक है अगर आपको अब कम से कम कुछ पढ़ना है तो आप डाक्टर बच्चम और इस पुस्तक को मिलकुल भी ना छोड़े हिंदी साहिट अब ये छे पुस्तकों को पढ़ने के बाद अभी चोगी समय है इसलिए आप इन छे पुस्तकों में से जो भी पुस्तक या फिर जो जिनका मैंने नाम लिया डाक्टर बच्चन सिंगी जो पुस्तक है ये तीरों पुस्तके पढ़ना मिलकुल ही कमकल सरी इन तीरों के विदा आपका बेड़ा पार होने वाला नहीं है इसके अलावा जो प्रस्नों की प्रकृत है उस हिसाब से एक ऐसी पुस्तक है जिसमें आपको लगभक सब कुछ मिलेगा जो वस्तुनिष्ट प्रकार का जो पुस्तक है वह वस्तुनिष्ट प्रकार की अर्थ वाध एक पंट में बात दी गई हो उसका उत्तर दिया गया है वन लाइनर जो तत्थ दिये गये है वह वह वन लाइनर टाइप के है उसमें रिसर्च पेपर ना हो करके एक गाइड की तरह पुस्तक है जिसका नाम है हिंदी साहित का हिंदी साहित का वस्तुनिस्थ पुस्तक का नम ही वस्तुनिस्थ है हिंदी साहित का वस्तुनिस्थ इतिहास यह पुस्तक लिखी है पुनीत कुमार राय ने पुनीत कुमार राय की हिंदी साहित का वस्तुनिस इस्यात है इससे आपकी सबसे अच्छी चीज है कि आपको इसमें तथ्यों की कमी बिलकुल नहीं होगी तथ्यों की कमी बिलकुल नहीं होगी और आपके पास तथ्यों का बंडार होगा और जैसा कि आपको इस परिक्षा की प्रिदित के बारे में पता है तथ्यों की तथ्यों पर बहु इस तरह के जो प्रस्णाते हैं उन प्रस्णों के लिए जो हमारी रणनीत होगी वह इन विभिन्द खंडों के आधार पर होगी तो इस प्रकार हमने देखा कि हमारी जो परिछा के रणनीत कैसी होनी चाहिए पुस्तकों के बाद जो चौथा सबसे महत्यपूर भागता वहा था प्रेक्टिस सेट प्रेक्टिस सेट किसी भी पुस्तक बढ़नार से आप कोई प्रेक्टिस सेट ले सकते किसी भी publication का हो उससे कोई मतलब नहीं है बस ऐसा होना चाहिए कि उसमें तुरुटिया ना हो वरतनी की तुरुटी ना हो क्योंकि हम अगर वरतनी की तुरुटि से संबंदित हमें बार-बार हमारे आखों के सामने वह संब्द पड़ेगा और अगर उससे संबंदित कोई ऐसा प्रस्ना आता है वरतनी से असुद्धियों से संबंदित चुकि हमारे पाठिकरम में असुद्धियों आद से संबंदित भी प्रस्न होंगे तो हमारे लिए वहनुक्सान दायक होगा इसलिए आप कोई भी प्रैक्टिस्ट ले किसी भी पब्लिकेशन का ले बस यह ध्यान रखे कि उसमें वरतनी आद और तथात्मक रूप से जो जानकारिया दी गई है उससे संबंदित गल्तियां ना हो यह हो तो बहुत कम से कम हो क्योंकि सव प्रतिसत सुरक्षा के गारंटी कहीं पे भी नहीं है जब हमारी पुस्तके समाप्त हो जाए हम पुराने पुस्तकों को पढ़ लेंगे और हमारा ज्यान जो है एक अच्छे अस्तर पर प्रिक्षा को पास करने के लाइफ हो जाएगा तो हम प्रेक्टिस सेट सॉल्व करेंगे उसके पहले प्रेक्टिस सेट पे हाथ बिल्कुल भी बत लगाईएगा क्योंकि वह आपके लिए बैक फायर कर सकता है और आपको रोक सकता है आपको मनुबैज्यानी ग्रूप से परिक्षा के अनुकूल होने से बिल्कुल उसमें बाधक साबित हो सकता है इसलिए प्रेक्टिस सेट हमेशा बिल्कुल परिक्षा से संबंदित संपूर्ण पाठ्यकरम को पढ़ने के बाद कंप्लीर करने के बाद ही हम प्रेक्टिस सेट पे जाएंगे इसलिए practice set बहुत ही जरूरी है practice set से जो सबसे अच्छी चीज़ होती है कि 2 घंटे का जो हमें समय मिला हुआ है 2 घंटे का जो समय मिलता है 2 घंटे के समय में 125 प्रस्णों को जो solve करना है वह कैसे करेंगे जादा से जादा प्रस्ण अधिक से अधिक जो प्रस्ण है वह कैसे अधिक से अधिक प्रस्णों को हम solve करें अधिक से अधिक प्रस्ण हमारे पेपर के जब solve होंगे तो हमारी समय मिलकुल ही सुनस्चित होगी इसलिए practice set बहुत ही जादा जरूरी है जिस पर जो हमारे रड़ीत का एक सबसे खास और अंतिम पहलू है इस practice set में सिर्फ ने प्रस्णों को ही नहीं बलकि हम अगर हम पुराने प्रस्णों को भी solve करेंगे तो हमारे लिए बहुत ही बहुत ही फाइदा मंद होगा और बहुत ही कामगार होगा और हमारी तयारी है वह बिलकुल इससे यह पता चल जाएगी हमारी तयारी किस रूप में है और अभी अगर कुछ और काम करना सेस रह जाता है तो उसमें बाकी जिस प्रकार से सयोग है वह बिलकुल आपको रहेगा कुछ लोग इसलिए परिशान है और आरब कर दे अंजित्था बाकी की भीड़ में आप भी वैसे लोगों के साथ अगर आप बैठे देख रहे हैं तो कोई बात नहीं इससे आपका कोई फाइदा नहीं होने वाला इसलिए परिक्षा की तैयारी में जुड़ जाएए जो भी सहीयोग पेक्षित है वा हमसे और हमारे संस्थान से आपको बिल्कुल हवेसा बिद्वत बिलता रहेगा परिक्षा की लिए जो सबसे महत्पूर चीज है आज से लग जाना और लगातार बिना किसी रुकावट के परिक्षा को पास करने का यहीं एक मोल बंतर है लगातार बिना किसी रुकावट के पढ़ाई को जारी रखना अगर आप अब सुरुवात होना बड़ी बात नहीं है बहुत लोग कर देते हैं सुरुवात कि अगर सुरुवात के बार पढ़ाई किसी भी रूप में बाधा क के साथ चल रही है एक दीन पढ़ रहे हैं दूसरे दिन नहीं पढ़ पा रहे हैं तो यहां भी यह बहुत ही गलत पात है और इससे परिक्षा में बहुत ही बाधा उत्पन होगी और आपके लिए बहुत पाठेकरम को साथ में रखे, पाठेकरम याद हो, एक खंड को, चोटे-चोटे-खंड को, चोटे-चोटे उपखंडों को लेकर पढ़ते रहें, और उसे सम्बंधित तयारी करते रहें, नोट साथ में बनाते रहें, ताकि बाद में आपको रिवीजन करना बहुत ही आसान हो का फिर उसके मां साद दिन का फिर उसके मां लास्ट दे का रिमीजन जो है वो आपके लिए बिल्कुल मातपूर्ड होगा और आप परिच्छा के लिए बिल्कुल तयार होगे और आपको कहीं से कोई निकत नहीं होगी और आपके सबलता कि ने जाकर आप करेंगे उसका उतर दिया जाएगा और वहां आपको उप्लब्ध कराई जाएगी तो आप सब को परिप्छा के लिए आपके पयारी के इंए आपको सब कामना देते हुए अपनी बात को यही पर विराहब देते रहाद